नमस्कार दोस्तों मैं वोकार्व गाइडेंस से नगीना सर्मा आप सभी को तहे दिल से फिर से एक बार हैपी नियुएर हो रही है दोस्तों यह आज जो आपके सामने हैं इस बीज को आपको याद होगा कि हम लोगों ने इस बीज को लगाया था यह मेथी का पौधा है मेथी इसको हम लोग घर में जो बीज ड़ाते हैं उसे भी लगाते हैं मेथी के ऐसे तो बहुत सारे medicinal यूज हैं लेकिन मैं आज उस पर चर्चा नहीं करूंगी आज मैं केवल आप लोगों से इसका वीडियो सेर करके यह दिखा रही हूँ कि आपने जो मेरे साथ साथ आपने जो इस बीज को लगाए थे उस बीज की इस्थिती कैसी है और पौधे किस तरह के तयार हुए हैं दोस्तों यह बहुत ही आसाम था केवल हम लोगों ने बीज को खेत में ऐसे ऐसे करके छिरक दिया था और समय से इसमें पानी देते रहे तो आज यह देखे किस तरह से तयार हो गया है उस दिन हम लोगों ने बहुत सारी बीजे लगाई थी आप मेरे लिंक पड़ जाकर देखेंगे तो सिड्लिंग जो हम लोग किये थे उसमें आपको नजर आएगा मेथी के साथ साथ हम लोगों ने पालक भी लगाए थी इधर जो आपको दिखाई दे रहे हैं वह पालक है कि अधर वीडियो ले जाने में दिक्कत हो रही है इसलिए इधर से ही मैं आपको दिखाने की कोशिस कर रही है यह पालक के पौधे हैं इसे भी हम लोगों ने उसी दिन लगाये थे करीब 10 दिन हो ग जूरे इतने हरे भरे और इस तरह से हैं हम करना क्या है मेथी तोड़ना है और आपने इसका उपियोग करना है बस अब यह धनिया है इस धनिया को भी हम लोगों यह उसी दिन लगाये थे और ठोड़े से हम लोगों ने घुख ली में लगा तो त्रे में जो धनिया लगा थे उसकी इस इस्थिती है इसकी इसको आप कीचिन में आसानी इसे रख सकते हैं और जब मन में आये धनिया दोस्थों यहां बगल में मेरा पुदीना है लेकिन मैं पुदीने को उस दिन नहीं लगाई थी यह बहुत पहले से लगा हुआ है देखिए पुदीने को यह पुदीना है और भी उस दिन हम लोगों ने और भी यह थे उसको भी प्याज के गले हुए प्याज थे उनको भी हम लोगों ने लगाए थे फाइब लगाए थे पांच उनकी स्थिति यह है इस तरह से अभी तयार हो गए हैं इनको आप चाहें तो अपने सब्जी में मसाले में उप्योग कर सकते हैं इसको मैंने काट के खतम किया है अपने सब्जी में इसका इस्तेमाल कर लिया है कि दोस्तों आपडेट करने में मैं अपको दिखाना चाह रहेही हूं कि मेरे पास जो आम के पेर हैं यह मंझर देना सुरू कर दिये मंजर देना सुरू कर दिया बहु छोटा सा पेर है अभी लेकिन यह अभी मंजर देने लगा और भी इसके मंजर इधर भी निकल रहे हैं इसके मंजर यह और भी मंजर है नीचे नीचे मैं वहां तक पहुंचने में दिक्कत होड़े यह टमाटर है आपके जो टमाटर थे वह इस तरह से फनना शुरू हो गये हैं कि पकने भी लगे हैं ओस्तारश से टमाटर की यह स्थिती है अब फूछ नीचे नीचे हो गये हैं इनको सम्हालना भी है इस तरह से यह स्थित नीचे गिर में गए धोस्तेसिक वेगन वेगन का पेरो एक तो कि ब्रेंजल इस तरह से लंबे वाले हैं इस तरह से फ़ल रहे हैं यहां यह देखिए अ यह पता ना पत्ते से आपको दिखाई दे रही है नहीं दे रही है मेरे मन में हुई कि आज मैं आप से इनहीं को शेयर करो तो मैंने मैंने आप से अभी बेगन को शेयर करने के लिए मुझे दिखाई खुद ही नहीं दे रही है मैं क्या करूँ दोस्तों यह दिखाई दे रही है आपको देखे कितने स्वस्त वेगन है यह अपने खेट से निकलेंगे कितने स्वादिष्ट लगेंगे यह देखिए जुक के मुझे दिखाना पर रहा है क्योंकि यहाँ पर मुझे जगह ने मिल रहे हैं यह बैठने की यह गोवी है कि फूल निकलने शुरू हो गए हैं बहुत सारे तो गोवी हम लोगों ने खा लिए अभी बहुत सारे इस तरह से निकले हुए हैं निकल रहे हैं कि दोस्तों ब्रोकली जो हम लोगों ने लगाए थे वह भी अब निकलना शुरू करती है ब्रोकली छोटे-छोटे इसमें आने शुरू हो गए हैं इस तरह से ब्रोकली का और आप एक ही देखें तो मैंने यहां नंधे-नंधे पोधे लगाए हैं यह गोवी का जो बीज हम लोगों ने तयार किया था उसी को मैं फिर से लगा दी हूँ यह लेट से तयार होंगे और अंत समय तक यह गोवी हम लोग को खाने को मिलेंगे दोस्तों यह ब्रोकली है यह ब्रोकली कहीं खेत है पूरे में ब्रोकली लगे हुए है पूरे में ब्रोकली लगे हुए है तो दोस्तों इस तरह से मैंने आज आप से अपने बगीचे का वेजीटेवल गार्डेन का वीडियो शेयर किया है अब आज मैं यहीं पर चलती हूँ फिर दुबारे आप से अगले वीडियो में मिलूंगी नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत प्यार मेरे बच्चों प्रयूँ किया सुदब तोस्तों आप कर दोस्तों